लिखरिएमें प्रराइं स्क्राइच सॅट माझंग welfare नियुके तैसले संटेश मैत कौ Πेराब सिर्कीन कमा सक्राइब चमाष्व मैं हुई हरसुक्ला and I am here to deliver a speech on c आगे अपने c language program प्रोग्राम के बाहने में कुछ परने से पहले खोटे चोटे ट्राम्स के बारे में जानेंगे जैसे प्रोग्रामिंग, प्रोग्राम, प्रोग्रामर, प्रोग्रामिंग लेंगवेज, कमपाइलर and IDE इसको हम समझेंगे एक एक्जाम्पल गत्रू तो हम एक सिनेरियो बनाते हैं जिसमें आप अज्यूम करें एक लडगा है, वो एक स्कूल में पढ़ता है, और वो केवल हिंदी लैंग्विज जानता है, लेकिन वो जिस स्कूल में पढ़ता है, वो इंग्लिस मीडियम है तो ए को एक स्कूल में annual function कराना है जिसमें बहुत सारे programs होंगे जैसे dancing, singing, etc. तो उस लड़के को वहाँ पर anchor का role मिलता है तो वो एक copy पर एक pen से लिखता है कि पहले उसको कौन से programs कराने हैं जैसे की dancing, उसके बाद singing और भी आज इस चीज़ें तो अब हम जानते हैं इसमें programming क्या है, program क्या है, programmer कौन है, programming language कौन है, IDE क्या है और compiler का क्या role है तो जैसे कि हमने story में देखा जो एक लड़का था, वो हम लोगs assume करते हैं कि वो एक programmer था, क्यों क्योंकि उसने सारा का सारा arrangement किया, उसने एक copy पर हम यहाँ copy को एक IDE मानते हैं, integrated development kit जिस पर इसके कुछ examples है, turbo, c++, eclipse, and etc. तो अब हम देखते हैं programming language क्या है, जैसा कि हमने बात किया कि जो लड़का था, वो किवल हिंदी जानता था, तो वो हिंदी क्या हो गई, एक language हो गई, ऐसे ही computer में कुछ programming language होती है, जैसे c language, java, and etc. अब हम लोग देखेंगे कि इसमें compiler क्या हो गया, जब वो लड़का हिंदी लेंग्वेज जानता था, लेकिन उसको इसको इसको में English में anchoring करनी थी, तो उसने help किसकी लिए, dictionary की, तो वो dictionary का role है, वो compiler करता है, compiler का role क्या होता है, जो हम लोगों की जो हाई, हम लोगों की जो machine learning language, जो की binary language होती है, 01, उसमें convert करता है, अब हम लोग अपने अगले topic पर आते हैं, जिसका नाम है, what is C, C क्या है, C is a high level programming language, C एक high level programming language है, और ये किसी भी program को सीखने से पहले, ये सबसे जादा basic और सबसे जादा powerful language है, क्योंकि इससे हम direct memory से contact करते हैं, अब हम आते हैं अपने दूसरे topic पर, history of C, C is developed by Dennis Ritchie at Bell Laboratories at AT&T, American Telephonic and Telegraphic USA and it is developed in 1972, Dennis Ritchie is also known as the founder of this C, before C language क्यों बनाया गया, अब हम इस topic पर बात करते हैं कि C language क्यों बनाया गया, C language, C language से पहले कुछ programming language और भी थी, like P और PC PC, ये programming language ऐसी थी, इनके अंदर बहुत सारी कमिया आती थी, तो इसी चीज को सुधारने के लिए एक open source programming language बनायी गई, जिसका नाम था C, अब C, मैं कोई भी अगर कुछ अपने मन से कोई program डालना चाहता था तो वो open source थी, उसको कोई भी कोई भी नया word बनाता और उसमें machine language में integrate कराकर IDE के अंदर, उसको फिर run करा लेता था, अब हम लोग अपने C के पहले topic पर आते हैं, और यह सबसे ज़्यादा important topic होता है, जिसे हम variable के नाम से जानते हैं, अब हम जानते है variable होता क्या है, variable का काम क्या होता है, variable store करता है value को, अब हम लोग देखते है value क्या होती है, और variable क्या होता है, variable जैसे कि अभी हम market में जाएं, अभी हम लोग मार्केट में गए, अभी हम लोग उपर एक साइट खरीदनी हैं, लेकिन जब हम साइट खरीदते हैं तो उसके उपर प्राइस टैग लगा रहता है, तो उसमें आप जब प्राइस देखते हैं तो उसके आगे लिखा रहता है, MRP इक्वल टू 250 ये कुछ भी हम लोग मान के चलते हैं, तो MRP क्या हो गई, वेरियेबल हो गया, लेकिन जब 250 की बात आती तो वो क्या हो गई, वैल्यो हो गया, तो वही वाला concept आ जाता है कि MRP एक वेरियेबल हम लोग मान लेते हैं और 250 एक वैल्यो हो गई, तो MRP क्या कर रहा है, उसको इसको हम बहुत ही जाता easy language में कहें, तो अभी हम लोग मान के चले एक travel करने जाते हैं, अभी हम लोग कर रहे हैं, हम लोगों को प्यास लगती है रास्ते में, तो हम लोग एक बोतल लेके चलते हैं जिसमें पानी होता है, तो हम बोतल को मान लेते हैं एक वैल्यो मान लेते हैं, तो जब बोतल वेरियबल है और पानी एसके अंदर इस्टौर हो रहा है तो वो क्या हो गया वेरियबल के अंदर कोई भी वैल्यू स्टौर हो रही है अब हम वेरियबल क्यों लें क्या है उसकी इंप्वॉर्टेंस उसdola कर लेते है जैसे कि अभी हम लोग मानके चलते हैं कि इस्कूल में एक मार्शीट बन रही है, जिसमें कुछ लोगों की एज है, एक लड़के की एज है 28, मान के चलते हैं, पॉलेज के स्टुडेंट की, ठीक है, और स्टुडेंट ने 20 चरहा दी, मान के चलिए उसकी गल्दी से 20 आ गई, अब वो लड़का जाएगा, तो अलग अ अगर कुछ edit करना होगा, तो केवल एक ही जगे पर edit कर देंगे, age equal to 20, तो एक ही जगे correction करेंगे, तो work थोड़ा easy हो जाएगा, तो आज के लिए वस इपना है, thank you.